हमारा शरीर प्रकृति का बनाया हुआ एक अनमोल तोहफा है, जिसकी हमें ख्याल खुद रखनी होती है, लेकिन हम उसका ख्याल रखने में ही लापरवाही कर जाते हैं। अनियमित खान पान हमारे जीवन शैली को बिगाड़ देता है, जिसका नुकसान हमारे शरीर को भुगतना पड़ता है, जिससे हमारा पाचन तंत्र खराब हो जाता है और तरह तरह की बीमारियां हमारे शरीर को घेरने लगती हैं। अगर हमें इसको सही रखना है तो इसका ध्यान रखना भी बहुत जरूरी है। इसको सही करने के लिए कुछ जरूरी प्राचीन नुस्खे हम आपको बताते हैं, जिससे आप जरूर फायदा पाएंगे और आप सुनिश्चित कर सकते हैं कि आपका पाचन तंत्र पूर्णतः काम कर रहा है या नहीं। इसके लिए आप अदरक और नींबू का सेवन करें। अगर आप अपना पाचन तंत्र ठीक करना चाहते हैं तो अदरक और नींबू युक्त चाय का सेवन खाने खाने से पहले कर सकते हैं। ऐसा निरंतर करने से आपका पाचन तंत्र पूर्णतः ठीक हो जाएगा। वहीं आपको दूसरी विधि में उपवास करना चाहिए। जी हाँ, अगर आप पाचन तंत्र ठीक करना चाहते हैं तो आप कम से कम एक हफ्ते में एक या दो बार तो आप उपवास कर ही सकते हैं। इससे आपके पाचन तंत्र को सुधारने में मदद मिल सकती है। अपने पाचन तंत्र को खाद्य पदार्थों से आराम देंगे तो इस दौरान शरीर को मरम्मत और पुनर्जीवित करने में भी मदद मिलेगी और आपका पाचन तंत्र ठीक हो जाएगा। वहीं आप समय से खान पान का भी ध्यान रखें। पाचन तंत्र ठीक रखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण तरीका यह भी है कि आप समय से खान पान का विशेष ध्यान रखें। रात्रि का भोजन ग्रहण करने का समय 6:30 से ऊपर ना रखें। ये समय भोजन के ग्रहण करने का ही समय होता है और इसके बाद अगर आप भोजन ग्रहण करते हैं तो वो व्यर्थ होगा। वहीं आप ठंडे पेय से भी बचें। जितना हो सके ठंडा पेय जैसे कोल्ड ड्रिंक, फ्रिज में रखी ठंडा पानी की बोतल और कई अन्य प्रकार के ठंडे पेय से बचें, जिससे आपका पाचन तंत्र पूर्णतया ठीक हो जाएगा और आप स्वस्थ रहेंगे। Next 9 cureyen health desk की रिपोर्ट।